नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल हमें कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। सो, जिस तरीके से आज हम लोगों ने एक्सपायरी देखी है, एक्सपायरी बिल्कुल हमारे अकॉर्डिंग ली गई, स्टॉक्स भी हमारे अकॉर्डिंग से अनएक्सपेक्टेडली सबसे ज़्यादा परफॉर्म करे, बहुत बढ़िया। फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों को बताऊं एसआरएफ, तो SRF almost more than ten percent तक राइज करा और जिस तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन करा था ऑब्वियसली उसे राइज करना था। एसबीआई आप देख सकते हैं कि एसबीआई ने कितना ज़्यादा परफॉर्म करा। मैं दो दिन से आप लोगों को बोल रहा हूँ कि 205, 205 पे एसबीआई को बाय करिए, बाय करिए। अदानी ट्रांसमिशन भी अपने टारगेट तक गया था। बायोकॉन ने परफॉर्म नहीं करा, बट आज वो बायोकॉन परफॉर्म करेगा तो वो भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ। इप्का लैब भी अपने टारगेट तक गया था, उसके बाद नीचे आ गया था। सो, सारे स्टॉक्स परफॉर्म कर रहे हैं, जब तक मार्केट ट्रेंडिंग है हमारे स्टॉक्स भी परफॉर्म करेंगे डेफिनेटली। सो, कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड करना है, तो सबसे पहला आता है जीएमआर इंफ्रास्ट्रक्चर। ये बाय करने की अपॉर्चुनिटी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहा हूँ। मैंने इस लेवल पे भी आप लोगों को बाय करने के लिए कहा था कि इसके ऊपर ब्रेकआउट देगा, बस ब्रेकआउट नहीं आया था, दोबारा नीचे से इस लेवल पे आ चुका है। सो आप लोगों को एक बाय कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस हो रहा है इस लेवल पे। सो जब मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस होता है तो आप देख सकते हैं कि वो जो लेवल होता है वो लाइन, वो लाइन वीक हो जाती है एंड इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये जैसे ही ब्रेक होगा एक शार्प मूव हम देख सकते हैं। सो इसीलिए मैं आपको इन एडवांस बता रहा हूँ, आप इसे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। जैसे ही लेवल ब्रेक होगा, जो लेवल आता है 24.65 का, जैसे ही 24.65 का लेवल ब्रेक होगा आप एक बाय अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ 26 से लेके 26.5 तक का। ओके, यानी कि प्रॉबेबली एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बना रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, इसका भी ब्रेकआउट होगा तो भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज हमें देखने को इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक इज बायोकॉन, जो मैं आप लोगों को ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बायोकॉन पे आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर इवेंचुअली इसने क्लोजिंग दे दी है, जो कि मैंने लेवल आपको बताया था 413 का। सो इसके ऊपर हम लोग अब कल बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं। अपने सपोर्ट्स को जो ब्रेक कर रहा था और रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, वो रेजिस्टेंस के ऊपर जाने में, ओवरकम होने में कामयाब रहा। सो इसके ऊपर हम लोग एक बाय अपॉर्चुनिटी इसके अंदर इनिशिएट कर सकते हैं। प्रॉबेबली कल तक छः से सात रुपये की मूवमेंट हमें आराम से दे सकता है। सो इसकी पूरी एनालिसिस मैंने कल की वीडियो में ही एक्सप्लेन कर दी थी, तो इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताएंगे। नेक्स्ट स्टॉक आता है L and T finance holding, जो कि बाय करने के लिए आप लोगों को दिया जा रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एक तरीके का head and shoulder type pattern था, आप देख सकते थे एक फॉल आया एंड एक head and shoulder type pattern बनाया था। उसके बाद जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दी थी, ये सारी रेड कैंडल्स जो है उन्हें फॉरगेट कर दीजिए, उसको ध्यान मत दीजिए। एक ग्रीन कैंडल में फोकस करिए, जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था वो थी ये वाली कैंडल। सो, इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा कि दोबारा वो स्टॉक नीचे चला गया, नीचे चला गया एंड दोबारा रिकवरी कर रहा है। रिकवरी करने के बाद एग्जैक्ट इस लेवल पे है, एग्जैक्ट इस लेवल पे दोबारा आ चुका है जिस कैंडल पे ब्रेकआउट मिला था। तो अगर इसके ऊपर ये निकलता है, एक नेक्स्ट कैंडल बनती है, तो एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम इसके ऊपर भी आ सकती है और प्रॉबेबली 68 से 72 के अंदर अंदर तक भी ये जा सकता है। सो इसको भी आप वॉच करके चल सकते हैं एंड इस पर भी आप ट्रेड ले सकते हैं। Next stock is Hindustan Unilever. या हिंदुस्तान यूनिलीवर पे अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, या थोड़ा सा मैंने जूम आउट करा, आप देख सकते हैं कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। एंड इवेंचुअली आप देख सकते थे कि जहां इसने सपोर्ट लिया, एक तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था, प्लस आप देख सकते थे ये डिमांड जोन, यहां पर आके डिमांड एंड एग्जैक्ट डिमांड, तो डिमांड्स आ जाती थी यहाँ पे। उसके बाद अगर मैं थोड़ा सा जूम करूँ, इतनी अपॉर्चुनिटी अगर हमें पता चल गई, सो आपको मैं अगर थोड़ा सा जूम करके बताता हूँ कि यहाँ पर क्या हो रहा है। आप देख सकते थे कि ये सपोर्ट, ये सपोर्ट ब्रेक हुआ एंड दोबारा ऊपर ये सपोर्ट, फिर इसने रेजिस्टेंस फेस करा एंड दोबारा नीचे गया एंड उसके बाद एक अप मूव स्टार्ट हुई। उसके बाद ये शार्प फॉल इससे दोबारा आई एंड उसके बाद यहाँ पर फिर से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो जैसे ही लेवल ब्रेक होगा सो हम एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आराम से 40 टू 50 पॉइंट्स इसके अंदर भी हमें देखने को मिल सकते हैं। सो ये भी हमारा एक बाय कैंडिडेट है। लास्ट स्टॉक जो आता है वो थोड़ा सा वॉलेटाइल और रिस्की है, इस पर थोड़ा ध्यान से ट्रेड करिएगा। अगर मैं इसको अभी थोड़ा सा जूम आउट करके दिखाता हूँ, सो आप इस लेवल पे देख सकते हैं हायर पर्टिकुलर हायर लाइन पे फोकस करेगा। ये सपोर्ट्स थे, जब सपोर्ट ब्रेक हुआ, सपोर्ट ब्रेक होने के बाद हम लोग क्या देखते थे कि इसके ऊपर ये जब भी निकलता था उसके बाद एक सेल ऑफ आ जाता था, इसके ऊपर ये जब भी निकला एक सेल ऑफ आ जाता था और इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर कितना ऊपर निकलता था उसके लिए हमने ये जोन बना रखा है, इससे ऊपर नहीं जाता था। बट आज के दिन वो इस पर्टिकुलर जोन के भी ऊपर चला गया और trading कर रहा है। सो हम लोग अगर ये 369 के ऊपर सस्टेन कर लेता है 10-15 मिनट, तो या we can go for a long in this particular stock for a target of 380 and 380 plus. So एक अच्छा स्टॉक है बट थोड़ा सा वॉलेटाइल है, तो bit cautious we have to be. Nifty bank Nifty अगर हम लोग देखते हैं तो निफ्टी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कल एक, एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट दे सकता है और एक गैप अप के साथ दिया और एग्जैक्ट उस प्राइस पे जाके इसने क्लोज भी कर दिया था। सो या we can go for a long in this particular stock. अब बीच में अभी कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है, अगर मैं थोड़ा बैक टेस्टिंग करके रेजिस्टेंस फाइंड करने की कोशिश करूं, सो या we can find a resistance at twelve thousand one thirty five, so we can go for a we can go for long above twelve thousand one thirty five for a target of twelve thousand two thirty. Okay, we can go long with the entry price of uh, twelve thousand one thirty five with a target of twelve thousand two hundred, two hundred and thirty. Okay, अगर बैंक निफ्टी चेक करते हैं तो बैंक निफ्टी का एक बार प्रॉबेबली हम लोग स्टॉक चेक कर लेते हैं। या सो बैंक निफ्टी पे कि जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस लेवल पे आ गया। तो अगर ये मैं ब्लू कलर का जोन आपको एक्सप्लेन करूँ, सो ये ब्लू कलर का जोन हमें क्या बताता है, लेट मी शो यू. या सो आप देख सकते थे कि ब्लू कलर के जोन में यहाँ पर हमें एक सपोर्ट्स देखने को मिलता था, इधर भी सपोर्ट था, डबल टॉप टाइप सिनेरियो था, एंड उसके बाद ये लेवल जैसी गैप डाउन से ब्रेक हुआ, एक शार्प फॉल हमें देखने को मिली। सो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट है। इसी जोन को अगर मैंने आगे एक्सटेंड करा था तो उसी जोन पे ही आ रहा है, बट अगर जोन का लोअर रेंज की बात करूँ तो वो आता है twenty six thousand five hundred से लेकर twenty seven thousand one hundred तक का। सो प्रॉबेबली यहाँ से ये टू हंड्रेड से सेवन हंड्रेड पॉइंट्स के बीच की एक मूवमेंट दे सकता है और उसके बाद फिर हम लोग शायद एक डाउनफॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट तब तक के लिए हमारे लिए यहाँ पर एक बाय सिनेरियो ही है निफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी के अंदर। जब तक एक बार पॉसिबल रिवर्सल हमें फाइंड नहीं होगा तब तक हम लोग बाय ही इनिशिएट करेंगे इन दोनों इंडेक्स के अंदर। सो ये थी मेरी एनालिसिस गाइस। जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था इन स्टॉक्स के बारे में, जो मैंने आप लोगों को यूट्यूब पे एक्सप्लेन करता हूँ, जो भी स्टॉक्स मैं आप लोगों को यूट्यूब पे एक्सप्लेन करता हूँ वो मार्केट जब ओपन होती है, फॉर एग्जांपल जब मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ बट अभी मार्केट बंद है, बट ये जो फाइव स्टॉक्स मैं आप लोगों के लिए आइडेंटिफाई करके लाया हूँ ये मैं मार्केट से पहले आइडेंटिफाई कर लेता हूँ। यस गाइस, ये मैं मार्केट से पहले आइडेंटिफाई कर लेता हूँ अराउंड थ्री पी एम के आसपास, और वही जो मैं जिन लोगों को पढ़ा रहा हूँ, जिन लोगों को मैं सिखा रहा हूँ, जिनको मैं कोर्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ, उनको मैं एग्जैक्ट थ्री ओ क्लॉक्स ये फाइव स्टॉक्स रिकमेंड कर देता हूँ। जी guys, S R F, S B I, Biocon, Adani transmission, Ipca lab, ये मैंने अपने स्टूडेंट्स को पहले ही प्रोवाइड करवा दिया था नेक्स्ट डे जब मार्केट ओपन थी और वो लोग अपना ट्रेड ले सकते थे। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर अभी भी हम लोग बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं। अगर आप लोग उस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग क्वेरीज रख सकते हैं या फिर आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, मैं आप लोगों के आंसर्स का रिप्लाई दे दूंगा। और अगर आप लोग अभी तक डिस्कॉर्ड में ज्वाइन नहीं हुए, क्योंकि सारे कोर्सेज सारे मटेरियल्स हम लोग डिस्कॉर्ड के थ्रू प्रोवाइड होते हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप जाके डिस्कॉर्ड को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो मैं मिलता हूं आप लोगों से कल अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।